नमस्कार मित्रों, आज रात को आया हूँ यहाँ पर। यहाँ पर पंद्रह दिन से लाइट नहीं थे, केबल कट हो गई थी। अभी लाइट आ गए हैं तो यहाँ देखो, नहीं तो मैंने इनके लिए टॉर्च ख़रीदा था। टॉर्च से अंदर जाके इनको खाना देता था। अभी देखो लाइट चालू हो गई है सब। तो रात भर लाइट रहती है यहाँ पर और अंदर में एकदम जंगल में पूरा अंधेरा है। ये बस चार ट्यूबलाइट्स है, बाकी फिर पूरा अंधेरा है। जंगल एरिया है पूरा। और ये हमारे जंगल के सब शेर, पहले दो शेर थे, अभी किसी ने चार बच्चे यहाँ लाके छोड़ दिए, तो अभी टोटल छः हो गए। आज सवेरे जब मैं आया था तो दो कोई तो भी घर लेके गया, लेकिन उनसे कुछ जमा नहीं होगा, फिर वापस यहाँ छोड़ दिया। तो ऐसे यहाँ से कोई कोई लेके जाता है अडॉप्ट करने को, लेकिन ये क्या है कि रात में कोई ऐसी आवाज़ करते हैं तो वापस दूसरे दिन ला के छोड़ देते हैं। तो यहाँ अक्सर ऐसा होते रहता है कि कोई घर ले जाता है, वापस ला के छोड़ देता है। तो ये चीज़ ऐसी होती रहती है यहाँ पर हमेशा। कभी दो दिखते हैं, कभी चार दिखते हैं, या वो भटक जाते रास्ता। कोई भी यहाँ पर मॉर्निंग वॉक के लिए काफ़ी सारे लोग आते हैं, तो उनके पीछे पीछे थोड़ा सा उन्होंने बुलाया तो चले जाते हैं, उसके वजह से भी हो सकता है। फिर कहीं से वापस आ गए वो, बहुत अच्छा हुआ। ये जो काला वाला है ये बहुत ही इनमें से स्ट्रांग है। बाकी एक जो है उधर वाला रेड थाली में खा रहा है बैक साइड में, वो बहुत डरपोक है, इसलिए उसको अलग थाली में दिया। वो खाना खाने को आता ही नहीं इनमें, क्योंकि ये गुरगुर करते हैं, तो उसको अलग से दिया मैंने रेड प्लेट में। ये जो है ना सबसे लास्ट में दिख रहा है अभी उधर, तो वो जल्दी से आ, अपने गोदी में भी बैठ जाता है जल्दी आके। ये बाकी लोग जो है ये हाथ में नहीं आते। ये काला अभी आने लगा, काला बहुत बढ़िया है।
मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ से अभी ये वीडियो देखकर, जो वीडियो देख रहे उनमें से किसी को अडॉप्ट करना है तो यहाँ से फ्री में लेके जा सकते हैं। यहाँ पर कोई रजिस्ट्रेशन का फ़ीस नहीं देना है, कुछ नहीं देना है, बस उठा के घर ले जाओ, अच्छे से उनको रखो, पालो। हमारी यही कोशिश रहती है कि इनको अच्छा घर मिले। तो जैसे यहाँ यहाँ से कोई पपी गायब होता है तो दो चांसेस रहते, एक तो कोई घर ले जाता है या तो ये भटक जाते हैं। ये दो दो में से कुछ तो भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पर भटकने का सवाल नहीं, क्योंकि इनको जहाँ पर खाना मिलता है वो वहीं रुकते हैं। यहाँ पर पानी की भी व्यवस्था है, नल लगा हुआ है, लाइट है, रात भर लाइट चालू रहता है, तो इनके लिए पूरा सेफ है यहाँ पर। और इनको भगवान के पास में ही रहते हैं पूरे। भगवान ने इनके लिए शेड बना के रखा है कोई अच्छे लोगों ने, तो ये शेड के नीचे बारिश आए तो शेड के नीचे चले जाते हैं। धन्यवाद मित्रों।